कातिल ही मुनसिफ है क्या मेरे हक में पैसला देगा सबसे बड़ी जनता की अधारत है थोड़ा पीछे करें पूझे नियाए वही मिलेगा हमारा देश विधी और संविध्धान से चलता है बदलापूर और जुदेरिया से में वो सोचते हैं कि कुष्टी अकेले लड़ेंगे और खुदी जीतेंगे जनता को इतना बेबस और बेवकूप नहीं समझना चाहिए खेर चलिए सरकार ने ये तो माना कि जोगी को हराना मुश्किल ही नहीं नामुंकिन है मुख्य मंत्री के इशारे पर मेरा नामानकन खारिप्ष करना स्वर्गिय श्री अजीद जोगी जी और मरवाही की जनता का अपमान है अपनी पूरी ताकत छोक देने के बाद बस यही वो एक हटकंडा बचा था जिससे मुख्य मंत्री चुनाओं में दिख रही अपनी निश्चित पराजय को कुछ समय के लिए और टाल सकते थे सरकार भै में हैं स्वर्गिय श्री अजीद जोगी जी के जीते जी लगातार उनका अपमान किया उसके बाद उनके परिवार को राजनेतिक रूप से खतम करने की अब साजिश तेजी से चल रही है लेकिन जिसके सिर्ख के उपर गरीबों का आम आदमियों का हाथ होता है वो कभी अनाथ नहीं हो सकता जिला निर्वाचन अधिकारी ने मुख्यमंत्री के इशारे पर जोगी परिवार को मरवाही के चुनाओं मैदान से भले ही अलग कर दिया है लेकिन न्याय पालिका और जंता की अदालत से वे हमें कभी अलग नहीं कर सकते हैं सरकार कितनी भी कोशिश कर ले हमें मरवाही की जंता के प्यार और आशिरवाद से बंचित नहीं कर सकती है हमारा मर्वाहिकी जंता से आत्मिक और परिवारी पूष्टा था है और रहे गा जिन्दगी की आखरी सांसता जोगी परिवार नरवाहिक की؛ पहलता है ये तो पूरत जिसको बोलते हैं अंग्रेजी में केंग्रू कोट हैं सब पूरी कारवाई अंधेरे में की जा रही है जिसके खिलाफ कारवाई की जा रही है उसको भी अंधेरे में रखा जा रहा है जो जन्ता की आवाज है हमारे मीडिया के साथ ही उनको भी अंधेरे में रखा जा रहा है हमारे 36 गड़ में अब सम्विधान का राज कानून का राज समाप्त हो चुका है यहां तो केवल श्री भुपेश बगेल का राज चल रहा है कल वो खुद यहां पर चलके आए इंस्ट्रक्शन दिये डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग आफिसर को खुलने आम बोले कि नहीं निरस्ट करना है तो जिला निर्वाचन अधिकारी को जैसे कि मैंने कहा पहले भी कहा जिला कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष्ट रूप में काम कर रहे थे आज वो प्रमानित हो ग काल कॉंग्रेस पार्टी के सर्वशेष्ट कारिकर्ता का पुरुसकार दे देना चाहिए तल आपके मुख्यमंत्री जी से बात्चीत हुई थी त्या थिस्ट्रवें कि मैंने उनसे यही कहा था कि अकेले ही कुष्टी रणेंगे तो कोई नहीं जीतेगा कुष्टी लणने क के लिए अखाडे में खुद उतरके टाल ठोक रहे हैं अपनी मसल्स दिखा रहे हैं दोले दिखा रहे हैं अरे सामने कोई आएगा मैदान में लणने तब तो आप जीतोगे आप तो इतना डर गए इस बात को तो आखिर उन्होंने मांग नहीं दिया कि जोगी को हराना ना क सेवल मुश्किल है बलकि नामुम्किन भी है आप मरवाही से जोगी को निकाल सकते हैं लेकिन जोगी के दिल में जो मरवाही बसता है और मरवाही के दिल में जो जोगी बसता है उनको अलग नहीं कर सकते हैं